Hello and welcome my dear student. बेटा, आज की क्लास में हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज की क्लास में हम पढ़ेंगे जो पिछले साल के बोर्ड के एग्जाम में, पिछले साल बोर्ड के एग्जाम में बीजक का जो क्वेश्चन आया था, उस क्वेश्चन पर हम चर्चा करेंगे, उस क्वेश्चन को बनाने की कोशिश करेंगे। यदि आप में से कोई ऐसा स्टूडेंट हमारे इस वीडियो को देख रहा है जिसे बीजक बनाना बिल्कुल भी नहीं आता, तो उसके लिए एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि भाई मेरे पास व्हाट्सएप पर मैसेज करो कि सर बीजक कैसे बनाते हैं, उसकी हमें फर्स्ट क्लास भेज दो। बेटा मैं आपके पास व्हाट्सएप पर उसकी फर्स्ट क्लास भेज दूँगा। पहले आप बीजक बनाना सीख लें, है ना, और जब आप बीजक बनाना सीख जाओगे तब आप क्लास नंबर सेकंड आपके पास भेजूँगा, यानी कि आप इस क्लास को देखें। बाकी जिन्हें हल्का सा भी बीजक बनाना आता है या मान लो नहीं भी आता तो भी इस क्लास को देख सकते हैं। बेटा मैं आपको इसमें लास्ट ईयर के बीजक का क्वेश्चन कराऊँगा, और जैसा मैं हमेशा बोलता हूं कि मैं आपको टेंथ क्लास का कंप्लीट सिलेबस करा रहा हूं, विद रिवीजन करा रहा हूं। तो जो भी बच्चा ग्रुप से जुड़ना चाहता है मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकता है। बट एक चेतावनी और वार्निंग होती है कि भाई मुझे कॉल ना किया करें, क्योंकि बेटा लगभग पाँच से सात हज़ार बच्चे हमारे पास ग्रुप में जुड़े हुए हैं। अगर हर बच्चा मुझे कॉल करेगा तो खुद सोचो बेटा पूरे दिन सिर्फ मैं फ़ोन ही उठाता रहूँगा, ना तो मैं आपको पढ़ा पाऊंगा ना आपके लिए नोट्स बना पाऊंगा। तो इसी आपके लिए रिक्वेस्ट है कि कॉल ना किया करें, बस आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं, पहली चीज़। अब <clears throat> बिना समय को वेस्ट किए लास्ट ईयर के पेपर में जो बीजक का क्वेश्चन आया था वो उसका सॉल्यूशन मैं आपको करा रहा हूं बेटा, उसका सॉल्यूशन कराऊंगा और थोड़ी चर्चा करें ना बेटा उस क्वेश्चन के बारे में जो लास्ट ईयर के पेपर में आया था। ये थोड़ा सा थोड़ा सा मैं कह सकता हूं भारी क्वेश्चन आया था। लास्ट ईयर जो पेपर में क्वेश्चन आया था बीजक बनाने के लिए, मैंने इससे भारी प्रश्न नहीं देखा कि भी, भी बोर्ड के एग्जाम में इससे भारी क्वेश्चन आया हो। तो अगर आप ये वाला क्वेश्चन सीख लोगे ना तो बीजक बनाना तो भूल जाओ, आप बीजक के मास्टर बन जाओगे। क्योंकि लास्ट ईयर का जो पेपर का क्वेश्चन था बोर्ड का, वो भारी क्वेश्चन मानता हूं बेटा, एज अ टीचर हूं, उसके बावजूद मैं कह रहा हूं कि हाँ वो क्वेश्चन आप लोगों के हिसाब से भारी आया था। कैसे बीजक बनाते हैं वो भी खैर मैं आपको कराता चलूंगा, और लास्ट ईयर के क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैं आपको करा रहा हूं। हो सकता है कि इस साल के बोर्ड के एग्जाम में भी ये वाला प्रश्न आ जाए। तो पढ़ते हैं भैया क्या प्रश्न लिखा है पिछले साल के क्वेश्चन पेपर में, ऐसा क्या प्रश्न आया था जिसकी चर्चा मैं बार बार कर रहा हूं, ये बोलकर कर रहा हूं कि भारी प्रश्न था।
मैसर्स अशोक लखनऊ ने निम्नलिखित माल मैसर्स कनौजिया ब्रदर्स फैजाबाद को भेजा। मैंने हमेशा बताया कि जब भी प्रश्न पढ़ेंगे तो हमें यहाँ पर दो लोगों की पहचान करनी है, सामान बेचने वाले की और सामान खरीदने वाले की। क्योंकि बेटा बीजक बनाने के लिए हमें दोनों चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है कि बेचने वाला कौन था और खरीदने वाला कौन है। तो बेचने वाला कौन है बेटा यहाँ पर? अशोक लखनऊ, और खरीदने वाला बेटा कौन है? कनौजिया ब्रदर्स फैजाबाद। तो अशोक विक्रेता है और कनौजिया क्रेता है। <clears throat> कैसे कैसे सामान बेचा गया, बस यहीं पर सारा गड़बड़ है, यहीं पर सारी दिक्कत है। दस पेटी गंगा साबुन की बेची, एक पेटी में 120 टिकियाँ हैं और दर है बहत्तर रुपए प्रति दर्जन। देखो कितना भारी प्रश्न है, यहाँ पर सिंपल नहीं है। दस पेटी भेजी है गंगा साबुन की और 120 टिकिया एक पेटी में है और दर कितने रुपए की है? सत्तर रुपए प्रति दर्जन साबुन की दर है। यही चीज तो है बेटा, जब आप टेंथ क्लास के बच्चे हो, छोटा सा आपका दिमाग है, छोटी छोटी आप कैलकुलेशन करना जानते हो, कैलकुलेटर आपके पास होता नहीं है, तो सोचो इतनी सारी गुणा भाग कैसे कर पाओगे। पर मैं कोशिश करूँगा आपको समझाने की। कुछ बच्चों को लग रहा होगा सर ये क्वेश्चन तो हम कर देंगे, तो भैया मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ आप में से 99% बच्चे हैं जो इस प्रश्न को नहीं कर पाएँगे। कहेंगे सर ऐसा क्यों? क्योंकि इसमें दिक्कत है। <clears throat> दस पेटी गंगा साबुन बेची, एक पेटी में 120 टिकिया। ध्यान से बिना बोर हुए ये सोचकर कि आप कहीं ट्यूशन में गए हुए हो, आप वहाँ पर ट्यूशन के पैसे दे रहे हो, ये समझकर पढ़ना बेटा, भले मैं फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाता हूँ आपको। दस पेटी गंगा साबुन की बेची है, सात पेटी पैराशूट नारियल ऑयल की बेची है, प्रत्येक पेटी में 200 मिलीलीटर की दो सौ बावन शीशियाँ हैं और ये भी अस्सी रुपए प्रति दर्जन के हिसाब से है। बत्तीस टीन डालडा वनस्पति घी बेचा है पाँच रुपए किलो के हिसाब से और दर है पैंतीस रुपए प्रति किलोग्राम। अगला है बारह पेटियाँ लाइफ बॉय साबुन की हैं, प्रत्येक पेटी में दस दर्जन साबुन है और दर है पैंसठ रुपए प्रति दर्जन। अब इतना भारी प्रश्न कहोगे सर भारी तो कुछ भी नहीं है इसमें करने के लिए, बताऊँगा बेटा भारी कैसा है। थोड़ा सा स्टार्ट करते हैं अपना बीजक बनाना। जब भी बीजक बनाते हैं तो स्टार्ट करते हैं छह चीजों से। सबसे पहले ऊपर बेटा आपको, क्योंकि हम बीजक बना रहे हैं तो ऊपर बेटा मैं क्या लिख दूँगा, ओह बहुत मोटा पेन हो गया भाई ये तो, बीजक क्या लिखूँगा बेटा मैं ऊपर, अब ज्यादा पतला हो गया भाई। <clears throat> बीजक हम क्या बना रहे हैं बेटा, ये बीजक बना रहे हैं। मैंने ऊपर क्या लिख दिया, बीजक लिख दिया। अब इसमें बेटा मैंने बताया था सबसे ऊपर जो विक्रेता होता है उसका नाम लिखते हैं मैसर्स अशोक लखनऊ, विक्रेता का नाम। बाकी कुछ चीजें हैं जिसको आपको हर क्वेश्चन में सेम लिख कर आनी है।
बाएँ वाले साइड में दूरभाष और मोबाइल नंबर लिखना कुछ नहीं, बस लिखकर छोड़ देना है। और दाएँ वाले साइड में उसका पता और नीचे उसकी तिथि जो चाहो वो लिख सकते हो। तो ये चार चीजें रट लो, हर क्वेश्चन में ऐसा कैसे लिखना है, किसी क्वेश्चन में बदलाव नहीं है। इधर साइड दूरभाष और मोबाइल, इधर साइड पता मतलब किस शहर का है वो, और उसके नीचे तिथि। और एक छोटा सा डब्बा बनाकर डब्बे के बीच में लिखना बीजक संख्या, और लिखना इसमें कुछ भी नहीं है, और आदेश संख्या, और लिखना बेटा इसमें कुछ भी नहीं है। हर प्रश्न में बदलेगा क्या, एक तो ऊपर विक्रेता का नाम ऊपर आता है और उसके बाद नीचे क्रेता का नाम, खरीदने वाले का नाम आता है। बस ये हर प्रश्न में अलग है, बाकी सब प्रश्न का बिल्कुल सेम है। बाकी सब प्रश्न में ये चीजें लिखनी लिखनी है, ऊपर विक्रेता, नीचे क्रेता, और बीच में डब्बा बनाकर बीजक संख्या, पर उसमें कुछ लिखना नहीं है, आदेश संख्या उसमें कुछ लिखना नहीं है, बट हर बार ये चीज आपको लिखनी है, यानी कि समझ रटना है ये तो आपको, ये रटने वाली चीज है, हर प्रश्न में ऐसा कैसे लिखा जाएगा। उसके बाद शर्त, शर्त छोड़ो क्या होती है, इसकी भी चर्चा करेंगे थोड़ी आराम से। उसके बाद बेटा आपको क्या करना है, उसके बाद आपको एक ही बॉक्स बनाना है जिसमें कॉलम होंगे बेटा कितने, पांच। बीजक बनाने के लिए पांच कॉलम के पांच डब्बे इस तरह से बनाए जाते हैं। पहले वाले में आपको क्या लिखना है, मात्रा, दूसरे में लिखना है विवरण, तीसरे में लिखनी है दर, चौथे में लिखनी बेटा धनराशि, और पांचवे में कुल धनराशि। तो ये पांच कॉलम बनते हैं हर बीजक के प्रश्न में, मात्रा, विवरण, दर, धनराशि और कुल धनराशि। अगर आप वास्तव में सीखना चाह रहे हो बेटा तो कॉपी पेन जरूर लेकर बैठना। मेरी वीडियो को पॉज कर दो, कॉपी पेन लेकर आओ, उसे लिखो बेटा। प्रश्न भारी है ये वाला, मैं इसे इजी प्रश्न नहीं कहता हूं, ये प्रश्न बहुत भारी है बीजक बनाने का। मात्रा, विवरण, दर, धनराशि और कुल धनराशि। अब एक एक करके चर्चा करते हैं भाई, कहां पर क्या क्या आएगा। अब सबसे पहले देखो, स्टार्टिंग में आपको समझाने की कोशिश करूंगा और बताने की कोशिश करूंगा कि ये प्रश्न भारी क्यों है आखिर। इसमें बोला गया दस पेटी गंगा साबुन की भेजी है, एक पेटी में 120 टिकिया है, जबकि दर कैसे दे रखी है बेटा, सत्तर रुपए प्रति दर्जन। देखो एक बात याद क्या रखनी है बेटा हमें, अगर हमें हमेशा अपने प्रश्न को दर के अनुसार बदलना है, दर हमें दे रखी है सत्तर रुपए प्रति दर्जन, यानी कि अगर एक दर्जन साबुन खरीदोगे तो वो सत्तर रुपए के होंगे। तो पहले हमें ये पता लगाना होगा हमने कितने दर्जन साबुन खरीदे, हमें ये नहीं पता लगाना कितनी पेटी खरीदी। दर कैसे दे रखी है, दर्जन में दे रखी है। दर का मतलब होता है कि जैसे हम केले खरीदते हैं दस रुपए दर्जन, अब दस रुपए दर्जन कोई हमें केले दे रहा है और हमने उसे चार पेटी केले लिए, तो सोचो दर्जन कह रहा है वो दस रुपए दर्जन दूंगा और हमने कहा चार पेटी ले रहे हैं, तो कैसे पता लगाओगे? पहले ये पता लगाओगे चारों पेटी में कितने दर्जन केले हैं।
है ना। पहले क्या पता लगाओगे, इस सारी पेटी में कितने दर्जन केले हैं। तो यहाँ पर पेटी से फर्क नहीं पड़ता कितने दर्जन केले हैं, क्योंकि हमें रेट कैसे बताया गया है, दर्जन के हिसाब से। तो पहले मैं ये पता लगाऊँगा कि भैया मैंने कितने साबुन, कितने दर्जन साबुन खरीदे हैं। क्वेश्चन बता रखा है दर है सत्तर रुपए प्रति दर्जन। तो पहले मैं क्या पता लगाऊँगा कि मैंने कितने दर्जन साबुन खरीदे हैं। मैंने दस पेटी खरीदी है साबुन की, एक पेटी में 120 टिकियाँ हैं। तो पहले मैं ये पता लगाने की कोशिश करूँगा कि मैंने कितने दर्जन साबुन खरीदे। मैंने दस पेटी खरीदी है साबुन की। कितनी पेटी खरीदी है भैया? दस पेटी। एक पेटी में कितने साबुन हैं? 120 साबुन। अच्छा बता सकते हो मैंने कुल कितने साबुन खरीदे होंगे? तो कोई भी बच्चा बच्चा बता देगा भाई कुल साबुन। भाई मैंने 10 पेटी खरीदी है और एक पेटी में 120 साबुन है, तो कितने साबुन आ गए भैया? 12, 120 साबुन एक पेटी में और 10 पेटी खरीदी तो टोटल 1200 साबुन आ गए। कितने साबुन आ गए? 1200 साबुन। तो पहला काम तो आप टोटल साबुन निकाल लोगे। कहोगे सर अब तो हो जाएगा। नहीं भाई, 10 पेटी साबुन खरीदे हैं, एक पेटी में 120 साबुन, तो कुल साबुन हो गए 1200। पर जो दर दे रखी है वो पर साबुन की नहीं दे रखी कि प्रत्येक साबुन की दर नहीं दे रखी, एक दर्जन साबुन की दर है। तो अब मैं इसे दर्जन में बदलूँगा। किसमें बदलूँगा? दर्जन में। किसी भी चीज को दर्जन में बदलने का तरीका है उसे 12 से भाग कर दो, तो कितने दर्जन साबुन खरीदे हैं वो दर्जन आ जाएँगे। जैसे ही आप 12 से भाग करोगे तो ये 100 दर्जन आ जाएगा। हमने 100 दर्जन क्या खरीदे हैं? साबुन। और पहले हमें यही निकालना है। देखो है तो बीजक, लेकिन कितनी सारी गुणा है, ये पहले पॉइंट की गुणा हो रही है बेटा। हमने 10 पेटी, घबराओ मत, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर समझ में नहीं आया, घबराना नहीं है। हमने 10 पेटी साबुन खरीदा, एक पेटी में 120 साबुन। तो पहले मैं क्या पता लगाऊँगा कुल कितने साबुन। 10 पेटी गुणा 120 टोटल 1200 साबुन हो गए। अब इस 1200 साबुन को मैं दर्जन में बदलूँगा कि जो 1200 साबुन है कितने दर्जन हो गए, है ना। मैं अच्छा से सिंपल बताऊँ बेटा, आपको पता ना एक दर्जन में 12 केले होते हैं। मैं आपसे कहूँ मैंने 24 केले खरीदे, बताओ कितने दर्जन हो गए 24 केले। तो आप कैसे बोलोगे? आपको 24 केले खरीदे और एक दर्जन में 12 होते हैं, तो 12 से भाग करके दो दर्जन आ गया बेटा ये। वैसे यहाँ पर कितने साबुन खरीदे हैं? 1200 साबुन खरीदे हैं। एक दर्जन में 12 होते हैं, 12 से भाग कर दो तो दर्जन आ जाएँगे, यानी कि 10 दर्जन साबुन खरीदे हैं बेटा हमने, सॉरी 100 दर्जन साबुन खरीदे हैं। अब देखो बेटा मैं विवरण को लिखूँगा कैसे, बीजक के अंदर उस टेबल में कैसे लिखूँगा। मैंने यहाँ पर क्या किया, मात्रा में लिखूँगा भैया, मैं मात्रा में लिखूँगा 100 दर्जन। विवरण बेटा मैं क्या लिखूँगा, साबुन, कौन से साबुन थे भाई ये, नाम है क्या कुछ, गंगा साबुन।
गंगा साबुन। दर कितनी थी? सत्तर रुपए प्रति दर्जन। सौ दर्जन साबुन खरीदे हैं और एक दर्जन सत्तर रुपए के हैं। तो अब क्या करना होता है बेटा? मात्रा की दर से गुणा करनी होती है धनराशि निकालने के लिए, मात्रा की दर से गुणा। तो सौ दर्जन गुणा सत्तर रुपए प्रति दर्जन, तो हमारे पास सौ की आप सत्तर से गुणा करो तो सात हजार रुपए के साबुन आ गए। सिर्फ पहली चीज निकली है बेटा ये। बच्चे कहेंगे सर इतना समय हो गया बस एक ही चीज सिखा पाए। देखो भाई मैं बहुत आराम से सिखाता हूँ। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, बल्कि बहुत सारे टीचर भी ऐसे हैं जो इसके अंदर क्या नहीं बना पाएंगे, बीजक नहीं बना पाएंगे। सात पेटी पैराशूट नारियल तेल खरीदा है हमने, सात पेटी नारियल तेल खरीदा है। प्रत्येक पेटी में 200 मिलीलीटर और दो सौ बावन शीशियां हैं और फिर से वही अस्सी रुपए प्रति दर्जन के हिसाब से सात पेटी नारियल तेल खरीदा। इसमें ना 200 मिलीलीटर दे रखा, इसका कुछ फर्क नहीं पड़ता। सात पेटी नारियल तेल खरीदा है, अब शीशी कितने लीटर की भी कोई फर्क नहीं है। सात पेटी नारियल तेल खरीदा है और एक पेटी में दो सौ बावन शीशी। तो फिर से वही बात, हमने कितनी पेटी खरीदी है भाई? हमने खरीदी है सात पेटी। एक पेटी में कितनी शीशी है? दो सौ बावन शीशी है। तो कुल कितनी शीशी खरीदी होंगी? पहले कुल शीशी निकाल लो, सात गुणा दो सौ बावन। मैं बिल्कुल आराम से कोई कैलकुलेटर यूज नहीं कर रहा हूँ, आपकी तरह बिल्कुल सिंपल बच्चों की तरह क्वेश्चन कर रहा हूँ बेटा, जैसे बच्चे करते हैं गुणा। सात दूनी चौदह है ना, सेवन टू जब नहीं बोलते होंगे शायद, चूंकि हिंदी मीडियम के बच्चे हैं, मैं बोल दूँ सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो आप कहोगे सर हमें तो सब सात दूनी आता है, तो सात दूनी सीखो भाई। सात दूनी चौदह बचा एक, सात पंजे पैंतीस और एक छत्तीस, <clears throat> हासिल लगा तीन, सात दूनी चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, तो सत्रह सौ चौंसठ रुपये आ गया। कितना है बेटा? सत्रह सौ चौंसठ। <coughs> एक सेकंड बेटा, हाँ जी, तो मैं बात क्या कर रहा था, मैं बात कर रहा था बेटा आपसे, सात पेटी थी, एक पेटी में दो सौ बावन साबुन थे, गुणा कर ली तो कुल आपके पास ये निकल कर आ गया। अब मैं दर्जन निकालूंगा बेटा, क्योंकि यहाँ पर भी दर कैसे दे रखी है, दर्जन में, जिस हिसाब से दर दे रखी है उसमें गणना करना बदलना पड़ता है। सत्रह सौ चौंसठ को आप क्या कर दो भैया, बारह से भाग कर दो, तो कितने दर्जन शीशी हैं वो निकल कर आपके पास आ जाएंगी। सत्रह सौ चौंसठ को बेटा किससे भाग करना है आपको, बारह से भाग करना है। कैसे भाग होगा वो भी लो भैया, मैं बिल्कुल आप ही की तरह करके दिखाऊंगा। सत्रह सौ चौंसठ।
को भाग करना है बारह से। भाई देखो बारह का पहाड़ा आपको याद करना पड़ेगा। बहुत सारे बच्चे मुझे यहीं बैठे पता है कि आपको बारह का टेबल भी नहीं आता, बारह के पहाड़े नहीं आते। बारह कम बारह, जैसे आप भाग करोगे बारह कम बारह बचा कितना? पाँच छः, बारह दूनी चौबीस, बारह तिया छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस बचा कितना? आठ, बारह पंजे साठ, बारह छंग बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, एक सौ सैंतालीस दर्जन आ गया बेटा, एक सौ सैंतालीस दर्जन। आपने इतने दर्जन शीशी खरीदी है। तो सबसे पहले आपको दर्जन कैसे निकालना पड़ा? सात पेटी खरीदी है, हर पेटी दो सौ बावन रुपए की है। सात गुणा दो सौ बावन कर लो, सात गुणा दो सौ बावन, सत्रह सौ चौंसठ आ गया। अब दर्जन कैसे निकालेंगे? सत्रह सौ बावन को बारह से भाग करेंगे, आपके पास क्या आ जाएगा भैया? ये आ जाएगा एक सौ सैंतालीस दर्जन। अब सात, एक सौ सैंतालीस दर्जन हमने खरीदा है, एक दर्जन कितने का है भाई? ऊपर चेक कर लेते हैं दोबारा से प्रश्न। हमने सा एक दर्जन अस्सी रुपए का है, एक सौ सैंतालीस दर्जन खरीदा है, एक सौ सैंतालीस दर्जन खरीदा है, एक दर्जन कितने का भैया? अस्सी रुपए का है। और इसका नाम क्या है? इसका नाम है भैया क्या की शीशी थी भाई ये? बताओ भाई बच्चों, मैं भूल गया। पैराशूट नारियल तेल, पैराशूट नारियल तेल। विवरण क्या लिखेंगे? पैराशूट जैसा भी लिखा जाता होगा, नारियल, दिख रहा है बेटा, तेल। अब क्या करेंगे इस एक सौ सैंतालीस की, देखो मैं गोला कर रहा हूं, गुणा करेंगे 80 के हिसाब से, एक सौ सैंतालीस दर्जन गुणा अस्सी रुपये प्रति दर्जन। तो एक सौ सैंतालीस की 80 से गुणा, तो मुझे लगता है बेटा ये तो आप कर ही सकते हो। एक सौ सैंतालीस की गुणा बेटा किससे करनी है आपको? 80 से। जब आप करोगे आपके पास आ जाएगा ग्यारह हज़ार सात सौ साठ। बेटा यहाँ मैंने कैलकुलेटर का यूज़ किया है थोड़ा सा समय बचाने के लिए, अब आप समझ गए इतनी बात। तीसरा हमें क्या करना है, तीसरी चीज़ क्या बेची है बेटा? बत्तीस टीन डालडा वनस्पति घी बेचा है, प्रत्येक पाँच किलोग्राम, एक टीन में पाँच किलोग्राम है और पैंतीस रुपये प्रति किलोग्राम की क्या है भैया दर है। बत्तीस टीन वनस्पति घी, कुछ बेटा मेरी हो सकता है टाइपिंग मिस्टेक पचास के पाँच मुझे याद नहीं आ रहा बेटा, ये पचास किलोग्राम होगा शायद प्रत्येक पेटी में। फिलहाल अगर बेटा ये पचास हुआ तो आपका आंसर थोड़ा सा अलग हो सकता है बोर्ड का, मुझे थोड़ा सा याद नहीं है। चलो बत्तीस टीन खरीदी है, एक टीन में पाँच किलोग्राम क्या है डालडा है और दर दे रखी है पैंतीस रुपये प्रति किलोग्राम, पैंतीस रुपये प्रति किलोग्राम की क्या है दर। तो फिर से वही बत्तीस टीन है इस बार, बत्तीस टीन खरीदी है। एक टीन में पाँच किलोग्राम क्या है तेल। तो पहले तेल को, चूँकि दर इसमें जो दे रखी है वो किलोग्राम के हिसाब, इस बार दर्जन में दर नहीं है, दर है किलोग्राम में कि एक किलोग्राम पैंतीस रुपए का है। तो पहले चूँकि किलोग्राम में दर दे रखी है तो हम इसे तेल को किलोग्राम में बदल लेंगे। पैंतीस टीन खरीदी है बेटा हमने, टीन समझते हो जो टीन की वो आती है, और एक टीन में पाँच किलोग्राम है ना। मुझे थोड़ी यहाँ पर दिक्कत ये हो रही है कि शायद पचास किलोग्राम होगा पेपर में, जब चूँकि मैंने टाइप किया क्वेश्चन, हो सकता है मैंने पाँच कर दिया हो, हो सकता है पाँच ही रहा हो। तो बत्तीस टीन खरीदी है और एक टीन पाँच किलोग्राम की है, तो बत्तीस गुणा पाँच हम करेंगे तो टोटल कितना किलो हमने तेल खरीदा वो निकल कर आ जाएगा बत्तीस गुणा पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह और जी हो गया जी सोलह, एक सौ साठ किलो आ गया। एक सौ साठ किलो हमने तेल खरीदा है। इस बार दर्जन क्यों नहीं निकाला? क्योंकि जो दर है वो प्रति किलो के हिसाब से दे रखी है, तो मैंने कुल कितने किलो तेल खरीदा वो निकाल लिया। भाई बत्तीस टीन खरीदी है, एक टीन में पाँच किलो आता है, तो बत्तीस गुणा पाँच एक सौ साठ किलो तेल खरीदा होगा। तो हमने तेल खरीदा है एक सौ साठ के जी, वन सिक्सटी के जी हमने तेल खरीदा है, है ना। इस तेल का नाम क्या है वो भी लिखना पड़ेगा विवरण में, डालडा वनस्पति घी, सॉरी डालडा वनस्पति घी। बेटा मैं फिर से बता रहा हूं, और दर है पैंतीस रुपये प्रति के जी। अब 160 की हम देखो हमेशा मात्रा की दर से गुणा करके यहाँ धनराशि में लिखते हैं, तो 160 की हम गुणा करेंगे 35 से, 160 गुणा 35, 160 गुणा 35। अच्छा बेटा तो ये गुणा मैं करके नहीं दिखा रहा आपको, मैं डायरेक्ट कैलकुलेटर से करके आपको लिख देता हूँ 160 गुणा 35। प्रश्न अभी हल्का नहीं है, अभी तो बहुत भारी है बेटा, आगे तो बहुत सारी चीज़ आपको सीखनी है। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर बहुत देर होगी हम बोर हो गए हैं। भाई बोर हो गए तो कोई बात नहीं, चले जाओ भाई, क्या दिक्कत है। पर ये समझ लेना बोर्ड में ये क्वेश्चन आगे कर नहीं पाओगे, जितना सीख लिया उतना ही कर पाओगे। हर चीज़ के साथ ही क्वेश्चन में थोड़ा भारीपन है। मैंने कहा ना पहली बार मैं बोल रहा हूँ कि कोई प्रश्न भारी है, वरना मैं कोई भारी नहीं बोला बेटा। बारह पेटियां लाइफ बॉय साबुन की हैं, प्रत्येक पेटी में दस दर्जन साबुन है। देखो पहले से दर्जन में ही दे रखे हैं बेटा साबुन, और पैंसठ रुपये प्रति दर्जन। हमने बारह पेटी साबुन की खरीदी है और प्रत्येक पेटी में दस साबुन नहीं दस दर्जन साबुन है। हमने बारह पेटी खरीदी है साबुन की और प्रत्येक पेटी में दस दर्जन साबुन है।
तो खुद सोचो पहले से ही दर्जन के हिसाब से दे रखे हैं, एक पेटी में दस दर्जन, तो कुल बता सकते हो कितने दर्जन साबुन खरीदे होंगे हमने? तो बारह गुणा दस कर दो तो 120 दर्जन साबुन खरीदे हैं, 120 दर्जन साबुन खरीदे हैं, 120 दर्जन साबुन खरीदे कि नहीं खरीदे? हाँ जी सर खरीदे हैं। अब कैसे सर बारह से भाग क्यों नहीं करा? बेटा अगर लिखे होते दस साबुन है तो पहले मैं कुल साबुन निकालता, फिर बारह से भाग करके दर्जन में निकालता। यहाँ पहले से दर्जन में साबुन दे रखे थे कि बारह पेटी खरीदे और एक पेटी में दस दर्जन है, तो कुल मिलाकर सीधे 120 दर्जन आ गया। यहाँ बारह से भाग करने की आवश्यकता नहीं है। अगर पेटी के अंदर दर्जन के हिसाब से साबुन दे रखे हैं तो पेटी गुणा दर्जन कर दो, कुल मिलाकर आंसर ऑटोमेटिक दर्जन में आएगा। तो ये 120 दर्जन साबुन हो गए और एक दर्जन साबुन बेटा कितने के? पैंसठ रुपए के। 120 दर्जन और एक दर्जन कितने के? पैंसठ रुपए के। 120 दर्जन और एक दर्जन बेटा कितने के हैं? पैंसठ रुपए प्रति दर्जन लिख देना बेटा। ये क्या है? लाइफ बॉय साबुन। तो 120 की आप पैंसठ से गुणा करोगे, 120 गुणा पैंसठ, 120 गुणा पैंसठ, आपके पास आएगा बेटा सात हजार आठ सौ रुपये। ये धनराशि आ गई बेटा। अब हम क्या करेंगे भाई, इस पूरी धनराशि का योग सात हजार आठ सौ, सात हजार आठ सौ प्लस पाँच हजार छः सौ प्लस ग्यारह हजार सात सौ साठ प्लस सात हजार, इन सभी चीज़ों को हम जोड़ लेते हैं तो बत्तीस हजार एक सौ साठ रुपये आ गए बेटा। इसमें से हम यहाँ पर क्या करेंगे, घटाएँगे व्यापारिक छूट। क्या घटाएँगे बेटा? व्यापारिक छूट। ये प्रश्न भारी है बेटा, जिसे बीजक बनाना नहीं आता वो इस प्रश्न को देखोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा बेटा, ये मेरी गारंटी है। जिसे बीजक बनाना आता है बस वही इस प्रश्न को देखे। <coughs> व्यापारिक छूट ये कैसे निकालेंगे भाई? व्यापारिक छूट देखते हैं क्वेश्चन। व्यापारिक छूट दे रखी बेटा कितनी? साढ़े सात प्रतिशत, सेवन एंड हाफ, साढ़े सात प्रतिशत बोलते हैं बेटा इसे। तो साढ़े सात प्रतिशत कैसे निकाला जाता है? ये जो टोटल आया बेटा आपके पास बत्तीस हजार एक सौ साठ, इसकी आप गुणा करोगे साढ़े सात से और भाग करोगे सौ से, ऐसे करके बेटा साढ़े सात प्रतिशत निकलता है। एक पॉइंट हटाकर यहाँ पर एक जीरो लगाई जा सकती है।
ठीक है। तो सर ये क्या फ़ायदा हुआ, बताऊंगा बेटा क्या फ़ायदा हुआ। अब ये बत्तीस सौ साठ गुणा पिछहत्तर आप करोगे और भाग किसे दोगे, एक हज़ार से। तो भाग बाद में देना, पहले इसकी ऊपर ऊपर की क्या कर लो बेटा गुणा। मैंने कहा देखो इसलिए भारी था ये जो पेपर के अंदर आया था, इस बार भी ऐसा क्वेश्चन आया तो ये समझ लो बेटा आपकी हालत खराब हो जाने वाली, इतनी कैलकुलेशन है इस क्वेश्चन में। ये हम क्या निकालें, व्यापारिक छूट, क्वेश्चन में दे रखा साढ़े सात प्रतिशत व्यापारिक छूट है, तो बत्तीस हज़ार एक सौ साठ गुणा साढ़े सात डिवाइड बाई सौ, ऐसे करके निकालते हैं बेटा। तो बत्तीस हज़ार एक सौ साठ की पहले हम गुणा कर लेंगे बेटा किसे, पिछहत्तर से। ये आ गया, कहोगे सर ऐसा क्यों किया, बताऊंगा बेटा। टू फोर वन टू पीछे आ गया तीन जीरो, बटे में कितना आ गया एक हज़ार, तीन जीरो से तीन जीरो कट गई बेटा, कितना आंसर आ गया चौबीस बारह। ये आ गया बेटा व्यापारिक छूट चौबीस बारह। व्यापारिक छूट घटाने के बाद जो पैसा आएगा वो आप यहाँ पर लिखोगे। तो बत्तीस हज़ार एक सौ साठ में से बत्तीस हज़ार एक सौ साठ में से माइनस कर देंगे बेटा कितना, चौबीस बारह। तो घटाने के बाद आएगा उनतीस हज़ार सात सौ अड़तालीस। ये भैया आपका इतना बीजक तैयार हो गया। सर बीजक कंप्लीट नहीं बेटा, सर आगे तो हम कर लेंगे आसान है, नहीं आगे और भारी है। सचमुच जो पूरी क्लास देख रहा है उसके हिसाब से बेटा ये और भारी है। कहोगे सर क्यों, देख लो भैया, माल भेजने के लिए पैकिंग के बारह रुपये प्रति पेटी। जब माल भेजा तो उसमें पैकिंग करनी होगी, और पैकिंग जो हो रही है पेटी के हिसाब से पैकिंग हो रही है, तो बारह रुपये प्रति पेटी, एक पेटी के बारह रुपये लग रहे हैं पैकिंग करने में। तो पैकिंग ये नहीं पता सिंपल बारह रुपये पैकिंग है, एक पेटी के बारह रुपये पैकिंग है। देखो कितनी पेटी सामान हमने भेजा है, दस पेटी गंगा साबुन भेजे थे, सात पेटी पैराशूट ऑयल, सत्रह पेटी हो गई, और बारह पेटी हमने भेजी थी बेटा किसकी, लाइफ बॉय की। तो सात प्लस दस प्लस बारह जोड़ लो बेटा कितना हो गया ये बाईस, बाईस सात उनतीस पेटी हमने भेजी है। कहो सर टीन भी है, टीन की बात बाद में करेंगे। तो उनतीस पेटी हमने क्या भेजी है बेटा। तो जो पैकिंग है इसमें अब हम क्या करते हैं, जोड़ते हैं। पैकिंग उनतीस पेटी हैं और एक पेटी पर कितना रुपए पैकिंग का खर्चा आ रहा है भैया, बारह रुपए। तो उनतीस गुणा बारह, देखो बेटा ऐसा क्वेश्चन आया था पिछली बार बीजक का, रुला देने वाला। उनतीस गुणा बारह करोगे, कुछ बच्चे तो क्लास भी छोड़कर चले गए होंगे कि सर इतनी बड़ी क्लास हम नहीं देख सकते, हमारी आंखों में दर्द हो गया है, हमारे कानों में दर्द हो गया है। तीन सौ अड़तालीस रुपये।
पैकिंग का खर्चा चला बेटा, खत्म नहीं हुआ पैकिंग का खर्चा, और भी है। आगे बता रखा है वनस्पति घी पर दो रुपये प्रति टीन, तो ये बत्तीस टीन थी, दो रुपये प्रति टीन, बत्तीस टीन है, ये भी दो रुपये के हिसाब से बेटा पैकिंग का खर्चा, चौंसठ रुपये इसके आ गए। ये पैकिंग पैकिंग का खर्चा दे रखा था। उसके बाद क्या बता रखा है, ठेला अस्सी रुपये, रेल भाड़ा तीन सौ बीस रुपये, ठेला अस्सी, रेल भाड़ा तीन सौ बीस, इंश्योरेंस यानी कि बीमा, यही पढ़ लेते हैं भाई बीमा का कितना खर्चा हुआ, एक सौ बीस रुपये। बस क्वेश्चन हो गया ख़त्म। अब आराम से बेटा आप चाहो तो जा सकते हो, चाहो तो पूरा देख लो, पूरा ख़त्म हो ही गया है। अब हम इसे जोड़ लेते हैं खर्चों खर्चों को, तीन सौ अड़तालीस प्लस चौंसठ, बेटा मैं बोल बोल कर लिख रहा हूँ, प्लस अस्सी प्लस तीन सौ बीस और प्लस एक सौ बीस, तो ये नौ सौ बत्तीस रुपये का खर्चे भी आ गए। अब इन सारे खर्चों को जोड़ लो और कुल धनराशि बेटा आपके पास यहाँ पर आ जाएगी, कुल धनराशि। ठीक है भाई, जैसे लिखते हो मैं थोड़ा सा हिंदी में कमी जानता हूँ। तो इस नौ सौ बत्तीस रुपये में हम जोड़ लेंगे उनतीस हजार सात सौ अड़तालीस, तो ये आ गया तीस हजार छः सौ अस्सी। आप इसे हिंदी में भी लिख सकते हो, यहाँ पर तीस हजार छः सौ अस्सी रुपये। और बस आपका बीजक बनकर तैयार हो गया बेटा। इस तरह से आपका बीजक बनकर तैयार हो दो पेपर का। और यहाँ पर सबसे लास्ट में क्या लिखते हैं, भूल चूक लेनी देनी, हर प्रश्न बेटा जो इन्होंने मेरी कल वाली क्लास थी उसे पता ही है। और माल रेल से भेजा गया और वास्ते बेचने वाले का नाम, ये भी विक्रेता का नाम होता है बेटा। तो इस तरह से ये दो हज़ार, दो हज़ार तेईस में जो बोर्ड में पेपर आया था बीजक का, उसका प्रश्न बेटा मैंने आपको कराया है। आपको ये प्रश्न कहीं नहीं मिलेगा या इसका ऐसा वैसा सॉल्यूशन मिल जाएगा बेटा, मैंने आपको समझाया बहुत अच्छी तरह से। जो बच्चे बड़े मेहनती होते हैं उन्होंने देखा होगा और समझा होगा, तो उनके लिए शुक्रिया। और आप सभी को बेटा मेरी दुआ है और सलाम है। आपसे रिक्वेस्ट भी है कि अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, और उसके अलावा अपने बच्चों के साथ, अब सॉरी अपने बच्चे नहीं, अपने फ्रेंड के साथ हमारी वीडियो ज़रूर शेयर किया करो, ताकि वो लोग भी हमारी इस वीडियो को पढ़ सकें और समझ सकें। चलिएगा, अच्छे से खुश रहें। जय हिंद, जय भारत, और अपना ध्यान रखें बेटा। ठीक है, तो इसी के साथ इस क्लास को बंद करते हैं। और आप सभी को बेटा मेरी दुआएं हैं आपके एग्ज़ाम के लिए कि आपके एग्ज़ाम में बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। अभी भी अगर बीजक में कोई दिक्कत है आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, कॉल नहीं बेटा मैसेज कर सकते हैं और पूछ सकते हैं। आपकी जो भी दिक्कत है उन सभी दिक्कतों को बेटा हम क्या करेंगे, यहाँ से सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। जय हिंद, जय भारत।